है सभी का Study Exam Academy में। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक महिला व बाल अपराध। आज इसकी अपनी मैराथन क्लास होगी, सुपरफास्ट क्लास, जिसमें हम 50 प्लस क्वेश्चन को कवर करते हुए आगे बढ़ेंगे। तो चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की ओर बिना समय नेक्स्ट किए हुए। पहला क्वेश्चन आपके सामने, सदर पुलिस थाना राज्य का पहला चाइल्ड फ्रेंडली थाना किस जिले में है? सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि राजस्थान राज्य का पहला चाइल्ड फ्रेंडली थाना कौन सा है, तो यह है सदर पुलिस थाना। कहां पर है? इसका राइट आंसर ए होगा, यह धौलपुर में है। नेक्स्ट, देश में घरेलू हिंसा के विरुद्ध अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? देश में घरेलू हिंसा के विरुद्ध अधिनियम 2005 में पारित हुआ और लागू हुआ 2006 में। नेक्स्ट, शारदा एक्ट के तहत प्रारंभ में बालिकाओं की विवाह योग्य आयु रखी गई। शारदा एक्ट उन्नीस सौ उनतीस और उन्नीस सौ तीस, उन्नीस सौ उनतीस में पारित हुआ और 1930 में इसको लागू किया गया। किसके प्रयासों से? हरविलास शारदा के प्रयासों से। हरविलास शारदा कहाँ के रहने वाले थे? राजस्थान के अजमेर से। इसका राइट आंसर सी होगा, चौदह वर्ष। बालिकाओं की विवाह योग्य आयु चौदह वर्ष रखी गई और बालकों की रखी गई लड़कों की अठारह वर्ष। वर्तमान में लड़कियों की अठारह वर्ष है और लड़कों की कितनी है? इक्कीस वर्ष। नेक्स्ट, भारत में बाल श्रम को प्रतिबंधित करने हेतु बाल श्रम अधिनियम कब बनाया गया? बाल श्रम को रोकने के लिए बाल श्रम अधिनियम कब बनाया गया? इसका राइट आंसर सी होगा, उन्नीस सौ छियासी में। नेक्स्ट, 1930 में लागू किए गए शारदा एक्ट को, शारदा एक्ट 1930 में इसको लागू किया, इसको 2006 में समाप्त करके उसके स्थान पर कौन सा अधिनियम बनाया गया? इसका राइट आंसर सी होगा, बाल विवाह निरोध अधिनियम। नेक्स्ट, घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 कब प्रभाव में आया? इसका राइट आंसर ए होगा, 26 अक्टूबर 2006 को घरेलू हिंसा अधिनियम 2005 प्रभाव में आया। नेक्स्ट, देश में बाल श्रमिकों के संरक्षण हेतु राष्ट्रीय आयोग की स्थापना की गई। बाल श्रमिकों की संरक्षण हेतु राष्ट्रीय आयोग की स्थापना 2007 में की गई। इसका राइट आंसर ए होगा। नेक्स्ट, घरेलू हिंसा अधिनियम के अंतर्गत लैंगिक दुर्व्यवहार है महिलाओं का अपमान करना, महिलाओं की गरिमा का दुरुपयोग करना, महिलाओं का तिरस्कार करना और डी है उपयुक्त सभी। इसका राइट आंसर डी होगा। नेक्स्ट, सरकार ने 2013 को राष्ट्रीय बाल नीति घोषित की। इसमें कितनी आयु वर्ग के बाल को बालक माना गया है? कितनी आयु वर्ग को व्यक्ति को बालक माना गया है? इसका राइट आंसर बी होगा, चौदह वर्ष।
नेक्स्ट, राजस्थान की पहली पोक्सो कोर्ट किस जिले में स्थापित की गई? पहली पोक्सो कोर्ट स्थापित की गई जयपुर राजधानी में। नेक्स्ट, राजस्थान में पहला महिला पुलिस थाना कहां पर खोला गया? इसका राइट आंसर सी होगा, राजस्थान का पहला महिला पुलिस थाना राजधानी जयपुर में खोला गया। किशोर न्याय और संरक्षण अधिनियम 2015 कब से लागू किया गया? किशोर न्याय और संरक्षण अधिनियम 2015 को 15 जनवरी 2016 को लागू किया गया। वीडियो को अंत तक देखिए, एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आया हूं आपके लिए। किशोर न्याय और संरक्षण अधिनियम 2015 कब से? किशोर न्याय और संरक्षण अधिनियम 2015 में कुल कितनी धाराएं हैं? तो इसके अंदर टोटल धारा 112 है, ध्यान रखना। किशोर न्याय और संरक्षण अधिनियम 2015 में कितनी धाराएं हैं? 112। इससे पहले यदि चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इसको सब लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। काफ़ी मित्र बोलते हैं कि वीडियो आप कब बनाते हो, हमारे पास नोटिफिकेशन नहीं आता है क्लास का, तो बेल आइकन को ऑन कर लो, इससे आपके पास नोटिफिकेशन मिल जाएगा तुरंत। नीचे telegram channel का लिंक दिया हुआ है, उसको भी ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। इसके अलावा अपने चैनल पर कंप्यूटर की राजस्थान पुलिस के लिए स्पेशल क्लास चल रही है, राजस्थान जीके, राजस्थान करंट अफेयर्स की भी। जनगणना 2011 के अनुसार बाल मजदूरी देश में राज्य का कौन सा स्थान है? यानी राजस्थान का 2011 की जनगणना के अनुसार बाल मजदूरी में कौन सा स्थान है? तो राजस्थान का तीसरा स्थान है। कौन सा? तीसरा। नेक्स्ट, राज्य की प्रथम बाल विकास परियोजना कहाँ से शुरू की गई? राज्य की प्रथम बाल विकास परियोजना बांसवाड़ा जिले से शुरू की गई। कब शुरू की गई? 2 अक्टूबर 1975 को शुरू की गई। नेक्स्ट, समेकित बाल विकास सेवा कार्यक्रम में किस आयु वर्ग के बच्चों को शामिल किया जाता है? तो इसके अंदर जन्म से लेकर छह वर्ष तक के बच्चों को शामिल किया जाता है। दहेज प्रथा पर प्रतिबंध लगाने हेतु दहेज निरोधक अधिनियम कब लागू किया गया? दहेज निरोधक अधिनियम कब लागू किया गया? 15 मार्च 1960, 20 मई 1961, 5 जून 1961, 15 अगस्त उन्नीस सौ बासठ। तो दहेज निरोधक अधिनियम 20 मई 1961 को लागू किया गया। पोक्सो एक्ट देश में कब लागू किया गया? पोक्सो एक्ट के बारे में हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। 15 मार्च 2012, 20 मई 2013, 14 नवंबर 2012 या 15 अगस्त 2012। इसका राइट आंसर सी होगा, 14 नवंबर 2012 को। सर्वप्रथम किशोर न्याय अधिनियम अस्तित्व में कब आया? तो सर्वप्रथम किशोर न्याय अधिनियम अस्तित्व में आया था उन्नीस सौ छियासी के अंदर। इसका राइट आंसर डी होगा। और लागू कब हुआ था? 2000 में लागू हुआ। किशोर न्याय अधिनियम 2015 में कुल कितनी धाराएं हैं? फिर देखो इसके अंदर बदलाव किया गया था, ध्यान रखना। सबसे पहले पूछा गया है ना, तब तो उन्नीस सौ छियासी होगा, लेकिन 2015 में इसमें क्या किए गए? संशोधन किया गया। तो इसमें कुल कितने अध्याय है? तो इसमें दस अध्याय है। इसके अलावा काफ़ी मित्रों की मांग थी कि सर जो आईपीसी की, आईपीसी बोलते हैं ना, भारतीय दंड संहिता, इसके अंदर कितनी टोटल कितनी धाराएं हैं, काफ़ी मित्र पूछ रहे हैं। तो मैं बता दूं आईपीसी में यदि टोटल धाराएं आपको पूछी जाती है तो इसमें टोटल 511 धाराएं हैं, ध्यान रखना 511 धाराएं। और यहाँ बात कर रहा हूँ आईपीसी की, किसकी? आईपीसी। तो आईपीसी लागू यानी इसको कब बनाया गया? 6 अक्टूबर 1860 को, यह भी ध्यान रखना, 6 अक्टूबर 1860 को। और आईपीसी को लागू कब किया गया था, यह भी ध्यान रखना, एक जनवरी, एक जनवरी अठारह सौ बासठ को इसको लागू किया गया था, ध्यान रखना, एक जनवरी अठारह सौ बासठ को। और उस समय भारत के वाइसराय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग थे। कौन थे? Lord Canning. इसमें टोटल धारा मैंने 511 बता दी और ये संपूर्ण भारत में लागू है। पहले जम्मू कश्मीर में नहीं था, लेकिन अब इसको जम्मू कश्मीर में धारा तीन सौ सत्तर हटने के बाद जम्मू कश्मीर में भी इसको लागू कर दिया गया। और ये भारतीय सेना पर आईपीसी लागू नहीं होती, क्योंकि भारतीय सेना का अपना स्वयं का वहाँ पर कानून, उनकी धाराएं हैं। नेक्स्ट देखो, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। वेश्यावृत्ति के लिए बच्चों को बेचना से संबंधित अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम की धारा है। वेश्यावृत्ति के लिए बच्चों को बेचना, तो इसके लिए कौन सी धारा है? धारा तीन सौ बहत्तर। और खरीदने के लिए यदि हम खरीदते हैं तो कौन सी धारा लागू होगी वेश्यावृत्ति के लिए? धारा तीन सौ तिहत्तर। विदेशी लड़की का आयात करने से संबंधित अनैतिक व्यापार निवारण अधिनियम की धारा है। तो वेश्यावृत्ति से संबंधित यानी किसी को वेश्यावृत्ति के लिए विदेश से लड़की को मंगाना, आयात करना, इसके लिए धारा तीन सौ तिहत्तर। नेक्स्ट देखो, पोक्सो एक्ट 2012 की प्रवेशन लैंगिक हमला धारा तीन चार में कम से कम कितने वर्ष के कारावास से लेकर आजीवन कारावास तक सजा व जुर्माने का प्रावधान किया गया है। पोक्सो एक्ट 2012 में प्रवेशन लैंगिक हमले के अंदर, तो इसके अंदर है कितनी सजा? सात वर्ष की, और इसके साथ में जुर्माना भी। पोक्सो एक्ट में किसी सरकारी कर्मचारी के द्वारा गुरुतर प्रवेशन हमला किस धारा में वर्णन किया गया है? यदि ऐसा काम कोई सरकारी कर्मचारी करता है तो धारा उसको कितनी सजा होगी?
यानी किस धारा के अंदर इसका वर्णन किया गया है? तो धारा पाँच के अंदर। नेक्स्ट देखो, पोक्सो एक्ट 2012 में बालक का अश्लील प्रयोजन के लिए का वर्णन कौन सी धारा में है? तो बालक का अश्लील प्रयोजन के लिए वर्णन है धारा तेरह में। राष्ट्रीय बालिका नीति जारी करने वाला देश का पहला राज्य है मेघालय, मध्य प्रदेश, असम और राजस्थान। इसका राइट आंसर डी होगा राजस्थान। यूनिसेफ द्वारा हर वर्ष बाल श्रम निरोध दिवस मनाया जाता है। तो यूनिसेफ द्वारा हर वर्ष बाल निरोध दिवस कब मनाते हैं हम? बारह जून को। इसका राइट आंसर क्या होगा? सी होगा। और यहाँ पर देखो आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस। भारतीय दंड संहिता की किस धारा में लिंग शब्द को परिभाषित किया गया है? किस धारा में लिंग शब्द को परिभाषित किया गया है? तो धारा आठ में लिंग शब्द को परिभाषित किया गया है। भारतीय प्रधानमंत्री को दंड संहिता के क्षेत्र अधिकार से मुक्त किया गया है। कब किया गया भारतीय प्रधानमंत्री को? तो उन्नीस सौ पचहत्तर में किया गया। भारतीय दंड संहिता की किस धारा में भारत सरकार की परिभाषा दी गई है? किस धारा में भारत सरकार की परिभाषा दी गई है? तो धारा सोलह में भारत सरकार की परिभाषा है। भारतीय दंड संहिता की किस धारा में अपराध को परिभाषित किया गया है? धारा चालीस, धारा उनचालीस, धारा फोर्टी फाइव, धारा फोर्टी फोर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? किस धारा में अपराध को परिभाषित किया गया है? तो धारा चालीस के अंदर अपराध को परिभाषित किया गया है। भारतीय दंड संहिता की किस धारा में दंड का उल्लेख किया गया है? किस धारा में दंड का उल्लेख किया गया है? तिरपन, पचपन, पैंतालीस, फोर्टी फोर। इसका राइट आंसर ए होगा धारा फिफ्टी थ्री। फिफ्टी थ्री के अंदर दंड का उल्लेख किया गया है। तो आज की क्लास में इतने ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। क्लास कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो नीचे कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद। मिलते हैं अगली क्लास में।